नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती और इस वक्त हम पटना के गांधी मैदान में हैं, जहां शिक्षक नियुक्ति के दूसरे चरण से बीपीएससी पास करने वाले शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटा जा रहा है। और यहां पे आप देखिए सेल्फी पॉइंट बनाया गया है और लिखा हुआ है रोजगार मतलब नीतीश सरकार। यहाँ पे जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं दूसरे चरण में सफल हुए हैं, जिन्हें आज नियुक्ति पत्र मिली है। देखिए cm nitish के साथ सेल्फी लेने का कितना क्रेज है, सभी सेल्फी ले रही हैं cm nitish के साथ। ये बताइए कहाँ से आई हैं आप?
मैं यूपी से हूँ।
यूपी से हैं।
जी।
तो cm nitish के साथ आप सेल्फी ले रही हैं,
जी। <laughs> वही तो रोजगार दिए हैं।
रोजगार दिए हैं, तो रोजगार दिए हैं तो ये बताइए कि खुश हैं काफी?
जी। बहुत खुश हैं। जी, वहाँ से आना जाना, फिर यहाँ रुकना। जी।
कितना कठिन सफर था अभी तक रोजगार पाने में? मतलब
बहुत कठिन था, बहुत बहुत कठिन था। जी।
यूपी में रोजगार नहीं मिला तो बिहार में आई हैं। ये बताइए, कहा जा रहा है कि मतलब यूपी के जो सीएम हैं yogi जी, वो भी अपने दबंग छवि के लिए जाने जाते हैं, तो नीतीश जी अच्छे हैं या yogi जी अच्छे हैं? आपके लिए कौन अच्छे हैं?
अभी तो रोजगार में नीतीश सर अच्छे हैं। जी।
और यूपी में मंदिर भी बना है, तो मंदिर अच्छा है या मतलब नौकरी अच्छी है?
जी जी। नौकरी अच्छी है, जिससे जिससे पेट भरे, चार लोगों का पालन पोषण हो, वो अच्छा है।
नौकरी अच्छी है। जी जी जी।
जी।
तो cm nitish के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
<laughs> धन्यवाद देते हैं हम लोग, हम लोगों के एक लाख का, एक लाख छात्रों को नौकरी दिए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है।
चलिए, आप लोग कहाँ से आई हो?
सर हम लोग तो हम जमशेदपुर से आए हैं। जी सर।
जमशेदपुर से आए हैं, झारखंड से आए हैं ना?
जी सर, बिल्कुल।
तो नौकरी मिल गई, खुश हैं?
जी बिल्कुल, बहुत खुश है सर, बिल्कुल सर।
तो
और इसके लिए हम नीतीश सरकार को धन्यवाद देते हैं, क्योंकि आज अगर नीतीश सर नहीं होते तो हम लोग को रोज़गार नहीं मिलता, क्योंकि हम लोग इस बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे वैकेंसी, टीचर लोगों के लिए ये बहुत सुअवसर है, इसके लिए नीतीश सरकार को हम लोग तहे दिल से धन्यवाद देते हैं।
ये बताइए कि ये कहा जा रहा था कि मोदी जी ने दो करोड़ लोगों को हर साल युवाओं को रोजगार देने की बात की थी, लेकिन वो धरातल पे नहीं दिखा। cm nitish ने नौकरी लगभग दो लाख से ज़्यादा टीचरों की बहाली कर दी बिहार में, तो ये बड़ी बात है।
जी बिल्कुल, बहुत बड़ी बात है हम लोग के लिए तो सर, रियली बहुत बड़ी बात है। हम लोग स्टूडेंट हैं और हम लोग काफ़ी लंबे समय से संघर्षरत है, इसीलिए सर हम लोग को तो मतलब रियली उन्होंने दिया और उन्होंने जो कहा, वादा किया वो करके दिखाया, इसलिए हम उनको तहे दिल से धन्यवाद फिर से देते हैं। Thank you sir.
वादा तेजस्वी जी ने किया था तो
तो तेजस्वी जी नीतीश जी मिलकर ही दिए हैं हम लोग को नौकरी, तो तेजस्वी जी को भी धन्यवाद।
तेजस्वी जी को भी ये ये बताइए कि अभी ram mandir का मुद्दा काफ़ी गर्म है, तो मंदिर अच्छा है या फिर नौकरी अच्छी है?
जी बिल्कुल सर। सर आ, मंदिर धर्म के लिए अच्छा है, ठीक है, और नौकरी हम लोग गरीबों का पेट भरने के लिए अच्छा, क्योंकि हम लोग नौकरी करेंगे तो हमारे पर जो आश्रित है उनका भी पेट भरेगा ना, तो नौकरी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। नौकरी रहेगा तो हम लोग मंदिर मस्जिद सब बनवा सकते हैं।
जी जी।
बिल्कुल, यस सर, thank you.
आ, आप कहाँ से आई हैं?
सर मैं पटना से हूँ।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम नेहा है।
जी जी।
नेहा नाम है मेरा।
नेहा जी, ये बताइए कि आपको आ, हाथ में नियुक्ति, आपके हाथ में नियुक्ति पत्र है, तो नियुक्ति पत्र हासिल कर लिया है, अब आप टीचर हो गई हैं, तो अच्छी खासी सैलरी भी आपको मिलेगी, लक्ष्मी आएंगी घर में हर महीने, कितना खुश हैं?
सर मैं बहुत खुश हूँ और मेरे साथ साथ जितने भी लोग हैं जो इस वक्त का इंतज़ार कर रहे थे वे सभी बहुत खुश हैं और नीतीश सरकार को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ जिनके प्रयास से आज हम लोगों को ये शुभ दिन देखने को मिला। जी।
नेहा, ये बताइए कि नौकरी को लेकर भी बहुत रात तरह की राजनीति की जा रही है और अभी ram mandir का मुद्दा काफ़ी जो है उछाला जा रहा है, रथ यात्रा निकाला जा रहा है, अक्षत बांटे जा रहे हैं, तो नौकरी अच्छी है या मंदिर अच्छी है?
सर दोनों अलग अलग मुद्दे हैं, लेकिन दोनों चीज़ें अपनी अपनी जगह पर सही है सर। जितनी ज़रूरत हमें मंदिर की है उससे कहीं ज़्यादा हमें नौकरी की ज़रूरत है। तो मेरा तो यही मानना है कि दोनों चीज़ें सही हैं, अपनी अपनी जगह दोनों चीज़ें सही हैं।
लेकिन ज़्यादा ज़रूरत नौकरी की है।
जी जी, आज के समय में तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सर।
भूखे भजन न होई गोपाला।
<laughs> नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है। मंदिर भी उतनी ही ज़रूरी है, लेकिन नौकरी पहले ही हम लोग की प्रायोरिटी है, क्योंकि पहले पेट भर जाएगा फिर आगे हम लोग सब कुछ कर सकते हैं। मंदिर मस्जिद कुछ भी बन सकता है, पहले पेट भरनी चाहिए।
ये नेहा, आपको लगता है कि मोदी जी से, yogi जी से जो है नीतीश जी आगे निकल गए हैं?
जी, इस पे तो मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगी। <laughs> जी धन्यवाद।
को भी मिला है ज्वाइनिंग।
जी सर, rad news को धन्यवाद कि हमको थोड़ा समय मिला बोलने के लिए आपके न्यूज़ चैनल के माध्यम से। मैं किशनगंज जिला से आया हूँ सर, और मुझे वैशाली जिला में पोस्टिंग हुआ है टी आर टू के माध्यम से। और नीतीश जी का बहुत धन्यवाद है कि हम इस उम्र के लोगों को नौकरी मिली और इसके लिए धन्यवाद के पात्र हैं वो। और बाकी टी आर वन का भी एक लाख से अधिक लोगों को रोज़गार दिलाया है और टी आर टू में भी लगभग एक लाख के करीब लोगों को नियुक्ति पत्र का आज समारोह है। और दूसरा सुनने में आया है कि आप मीडिया ही के माध्यम से टी आर थ्री का भी नियोजन करने वाले हैं, नियुक्ति करने वाले हैं। इसमें nitish kumar को बहुत बहुत धन्यवाद।
हम गरीबों के लिए जो डायरेक्ट जो जी इसका क्रेडिट डायरेक्ट हम समय श्री मान मुख्यमंत्री को ही दिया जाता है।
तो ये क्रेडिट ये
जी।
ये ये बताएं कि अभी मंदिर का मुद्दा भी बहुत तेजी से उछाला जा रहा है और मंदिर को लेकर अक्षत बांटे जा रहे हैं गांव-गांव में, तो मंदिर ज़्यादा जरूरी है या नौकरी ज़्यादा जरूरी है?
देखिए, भूखा पेट भजन नहीं होगा, ये कहना है मेरा कि जब तक आदमी के पेट में खाना नहीं होगा ना वो मंदिर जाएगा ना मस्जिद जाएगा। उनको सबसे पहले अपना पेट भरना है। आदमी को रोजगार मिल गया उसके बाद वो मंदिर भी जरूरी है, मस्जिद भी जरूरी है। हर धर्म के लिए हर आस्था की ज़रूरत है, लेकिन सबसे सर्वप्रथम रोजगार की ज़रूरत है। रोजगार रहेगा, खुशहाल रहेंगे लोग, अपने बच्चों को अच्छे ढंग से पढ़ाएं पाएंगे।
तो जिस जगह पे आप खड़े हैं ये सेल्फी पॉइंट पे, यहाँ पे लिखा है रोजगार मतलब nitish kumar nitish सरकार।
जी जी, इस, इसका मतलब ही है कि nitish kumar आ, जब से आए हैं लगभग आप अब तक देखा जाए कि पाँच लाख के करीब युवाओं को नौकरी मिल चुका है।
तो ये खुशी की बात है।
ये बहुत ही खुशी की बात है।
लेटर मिल गया है नियुक्ति पत्र, कितना खुश है?
अत्यधिक खुश हैं। बिहार सरकार को धन्यवाद देना चाहेंगे कि हम लोगों को शिक्षक नियुक्ति में मौका मिला और हम अपना बेहतरीन प्रदर्शन करके यहाँ की शिक्षा व्यवस्था में आमूलचूल परिवर्तन करने का प्रयास करेंगे।
जी जी जी। ये बताएं कि जिस तरह से नौकरी आ, आ, दी गई है, बड़ी संख्या में लोगों को नौकरी दी गई है बिहार सरकार की ओर से, तो एक तरफ आजकल मंदिर का मुद्दा भी काफ़ी गर्म है, तो मंदिर ज़्यादा ज़रूरी है या नौकरी ज़्यादा ज़रूरी है?
नहीं सर, रोजगार सबसे बड़ा मुद्दा है आज के समय में। व्यक्ति को अगर रोजगार मिल जाए तो धन से ही धर्म संभव है, धन से ही धर्म संभव है, इसलिए रोजगार सबसे बड़ा मुद्दा है। और मैं नीतीश सरकार का तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने रोजगार, रोजगार को प्रश्रय दिया है।
आ, आप बताइए, कहाँ से आए हैं आप? भी नालंदा।
नालंदा बिहार शरीफ से।
आप क्या कहना चाहेंगे?
अ, अ, नि- पहले तो आपके माध्यम से मैं बिहार सरकार को और उनके सभी शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने अ, इस प्रकार की व्यवस्था लाई जो बिहार सरकार की स- अ, शिक्षा व्यवस्था जो काफ़ी बदनाम हो चुकी थी, वो अब कुछ अ, नए शिक्षक और अ, नामी शिक्षक जो अपने उपलब्ध उपलब्धि यहाँ पर हासिल करके आए हैं वो आमूलचूल परिवर्तन करेंगे, ये हमें पूरी विश्वास है।
कहाँ से आए आप लोग?
नालंदा जिला से आए हैं।
कितने खुश हैं?
बहुत खुश हैं, बहुत खुश हैं। यह प्रक्रिया आज से पंद्रह साल पहले होना चाहिए था। हम लोग को एज इतना हो गया, पहला बार हम बीपीएससी क्वालिफाई कर गए हैं। हाँ, ये व्यवस्था होना चाहिए था पंद्रह वर्ष पूर्व।
एज आड़े नहीं आया, नौकरी अंततः आपने पा ली, तो इसके लिए किसको आप बधाई देंगे, धन्यवाद देंगे?
जी। हम तो इसके लिए धन्यवाद दें के के पाठक जी को। हाँ के के हाँ हाँ माननीय मुख्यमंत्री जी का भी मान
नीतीश जी को और तेजस्वी।
माननीय मुख्यमंत्री जी को एवं शिक्षा सचिव और बीपीएससी चेयरमैन जी को।
उनका उनका भी तो रहा है उन्हीं के दिशा निर्देश के अनुसार, लेकिन इतना ऑनेस्टी मतलब कि ऑनेस्टी से काम किए हैं के के पाठक जी, अतुल प्रसाद जी, दोनों का सराहनीय योगदान है हम लोग का।
ये बताएं कि अभी देश में अक्षत भी बांटे जा रहे हैं, तो अक्षत ज़्यादा जरूरी है, मंदिर ज़्यादा जरूरी है या फिर नौकरी ज़्यादा जरूरी है?
देखिए ये तो दोनों चीज़ है, क्योंकि हमारा देश हिंदुस्तान है, वो तो अलग अलग विषय है।
सर जरूरी दोनों चीजें हैं सर, अलग अलग विषय है सर। एक जीवन के लिए जरूरी है
हाँ हाँ, दोनों को ही एक साथ तो जोड़ा नहीं जा सकता है सर, हम लोग शिक्षक हैं आज।
एक मिनट, एक एक करके बात करिए। हाँ, ज़्यादा ज़्यादा जरूरी क्या है? शिक्षक है इसीलिए पूछ रहे हैं, आने वाले अभी अब बच्चों का भविष्य का निर्माण करेंगे आप।
हाँ देखिए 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 हाँ दोनों चीज़ जरूरी है, दोनों चीज़ जरूरी है। अपने जगह पर धर्म भी है, अपने जगह पर शिक्षा भी है। हाँ जब तक शिक्षा नहीं रह गया तो
नौकरी नौकरी ज़्यादा जरूरी है या फिर मंदिर ज़्यादा जरूरी है?
जी नहीं, हम ये नहीं कह सकते हैं, दोनों चीज़ जरूरी।
सर, नौकरी कैसे करनी है हमें हमारा धर्म ही सिखाता है।
हाँ।
एक धर्म ही है जो हमें जीने का तरीका बताता है। धर्म पर रह कर ही हम अपने शिक्षक पद की गरिमा को बनाए रखते हुए अपने बच्चों के भविष्य को उज्जवल कर सकते हैं।
मतलब हमारा सवाल ये है कि नौकरी ज़्यादा जरूरी है या फिर आप मंदिर की बात जो हो रही है वो ज़्यादा जरूरी है?
सर जरूरी तो दोनों चीज़ें हैं ना सर। जैसे जीने के लिए क्या कहते हैं, आपके लिए सांसें जरूरी है, भोजन भी जरूरी है और जल भी जरूरी है। इसमें क्या जरूरी है सर? अगर कुछ भी आप नहीं लेंगे तो आप मृत हो जाएंगे।
चुनना होगा तो क्या चुनेंगे?
सर धर्म चुनेंगे हम अवश्य।
हाँ जी ज़रूरी है जीने के लिए नौकरी है जी।
नौकरी कहते हैं कि धन के बिना धर्म नहीं है,
वो भी है लेकिन बिना नौकरी के जीविका के तो भी धर्म नहीं संभव है सर।
आ, आप क्या कहेंगे?
दोनों जरूरी है सर, अपने अपने जगह दोनों सही है, लेकिन आपका प्रश्न केवल एक उत्तर को मतलब लाने के लिए हो रहा है।
बिल्कुल
जी, अगर हमसे अगर हमसे पूछिएगा तो दोनों अपने अलग अलग जगह पे दोनों सही है। जी, ज़्यादा कम कुछ नहीं होता है, ज़्यादा ज़रूरी कम।
ज़्यादा जरूरी क्या है?
जैसे हम एक विद्यार्थी हैं, बेरोजगार विद्यार्थी हैं, तो हमारे लिए नौकरी भी ज़रूरी है और हमारे लिए हमारा धर्म, हमारा संस्कार और हमारी संस्कृति भी ज़रूरी है। जी,
मेरा धर्म से नहीं मतलब है, मेरा मन, मतलब ये है कि जो मंदिर की बात कर रहे हैं, नौकरी बात
दोनों पैरेलल होना चाहिए, दोनों पैरेलल होना चाहिए, वो अपने जगह होना चाहिए और रोजगार का काम जिस प्रकार से बिहार में किया गया नीतीश सरकार द्वारा, उसी प्रकार से पूरे भारतवर्ष में जितने भी राज्य हैं, जहां भी नियुक्तियां खाली हैं, उन सभी राज्य सरकारों को ध्यान देना चाहिए और उस, उसी प्रकार से पायलट प्रोजेक्ट की तरह जिस तरीके से नियुक्ति पत्र आज बांटा जा रहा है, उसी तरीके से करना चाहिए।
दूसरे राज्य सरकार को मतलब नीतीश जी से सीखना चाहिए।
जी, मैं खुद मैं ब, मैं मैं बलिया जिले
से आए हुए हैं दोनों सर।
जी मैं अमेठी ज़िले से हूँ मैं अमेठी ज़िले से हूँ।
मैं बलिया जिले के यूपी से हूँ सर.
ये ये बताइए कि बलिया से आए हुए हैं, यूपी से आए हुए हैं, ये यूपी के बारे में तो कहा जाता है कि मुख्यमंत्री काफ़ी दबंग हैं,
Thank you thank you thank you.
जी सर।
तो वहाँ नौकरी नहीं बांटी जा रही है,
नहीं सर, अभी इस समय तो नौकरियाँ उतनी प्रचलन नहीं है, लेकिन प्रारंभिक में उन्होंने नौकरियाँ दी हैं बाबा जी ने। ऐसी बात नहीं, नौकरियाँ वो अपने स्तर से दे रहे हैं, पारदर्शिता के साथ दे रहे हैं। यूपी पीसीएस आप देखेंगे तो वो जिस तरह से बहाली कर रहे हैं वह एक सराहनीय कदम है। जी सर।
वो मंदिर बनाने में लगे हुए हैं ज़्यादा।
नहीं सर, वो भी जरूरी है सर, जीवन जीने की पद्धति हमें वही सिखाता है सर। एक राम ये जो कभी बांटने की राजनीति नहीं करते हैं, सबको साथ लेकर चलने की राज प्रेरणा देते हैं हमको।
यूपी में रामराज है ना?
जी बिल्कुल है।